इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे potentiometer के बारे में और पढ़ेंगे principle of potentiometer, unknown cell का e.m.f भी निकालेंगे और दो सेल के e.m.f को कंपेयर करेंगे और लास्ट में हम लोग पढ़ेंगे किस तरीके से हम निकाल सकते हैं internal resistance of a cell. तो सबसे पहले पढ़ते हैं potentiometer. ये है Physics का सबसे सिंपल इंस्ट्रूमेंट potentiometer. ये बना होता है एक वुडन बोर्ड का, जिसके ऊपर होता है एक बहुत लंबा वायर जिसको जिगजैग तरीके से अरेंज किया जाता है। ये वायर बड़ा खास है, इसकी रेजिस्टिविटी रो होती है बहुत ज़्यादा और टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस होता है बहुत छोटा। ये इसलिए छोटा रखा जाता है ताकि गर्म होने पर इसका रेजिस्टेंस बिल्कुल भी चेंज ना हो। और ये है एक मीटर लंबा स्केल, इसको हम लोग वायर की लेंथ मेजर करने के लिए यूज़ करेंगे। ये है हमारे एक्सपेरिमेंट के कुछ साथी, बाकी साथी हमें बाद में मिलेंगे। ये है जानी पहचानी बैटरी, इसे कोई भी पहचान लेगा। ये है की, प्लग ऑन करते हैं तो स्विच ऑन हो जाता है, प्लग निकाल लेते हैं स्विच ऑफ हो जाता है। यह है रियोस्टेट, इसका स्लाइडर स्लाइड करके हम रेजिस्टेंस को चेंज करके सर्किट के करंट को चेंज कर सकते हैं। यह है वोल्ट मीटर, ये वोल्टेज मेजर करेगा। और ये है जोकी, ये मूवेबल कॉन्टैक्ट प्रोवाइड करता है। सबसे पहले स्टडी करेंगे प्रिंसिपल ऑफ अ potentiometer. इसके लिए कनेक्शन करेंगे ऐसे, पहले बैटरी से की, की के दूसरे एंड से रियोस्टेट के अपर एंड से और फिर रियोस्टेट के लोअर एंड से potentiometer के दूसरे एंड तक कनेक्शन करेंगे और potentiometer के उसी एंड से वोल्ट मीटर के पॉजिटिव टर्मिनल तक कनेक्शन करेंगे और वोल्ट मीटर का नेगेटिव टर्मिनल लास्ट में जोकी से कनेक्ट करेंगे और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से potentiometer के पहले एंड तक कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन हो गए हैं पूरे और अब हम करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले करेंगे स्विच ऑन। चौकी को उठाकर potentiometer वायर पर रखेंगे। अब वोल्ट मीटर जीरो से थोड़ा आगे चला गया है, इस तरीके से हम देख सकते हैं कैसे आगे जा रहा है। थोड़ी और बड़ी लेंथ पर रखने पर वोल्टेज और बढ़ गई है और बढ़ाने पर वोल्टेज और ज़्यादा हो गई है और बढ़ती ही जा रही है और सबसे एंड पर रखेंगे तो वोल्टेज सबसे ज़्यादा दिखा रहा है। ये हो गई हमारी मैक्सिमम वोल्टेज, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। इस वोल्टेज को नाम देंगे कैपिटल वी। बढ़ती हुई लेंथ से वोल्टेज बढ़ती जाती है। इससे प्रूव होता है कि वोल्टेज लेंथ के प्रोपोर्शनल है। इसे ऐसे भी लिख सकते हैं कि है पोटेंशियल ग्रेडियंट, जो है voltage drop per unit length. Capital V मैंने जैसे बताया कि ये potentiometer के दोनों एंड के बीच की वोल्टेज है। यही है potentiometer का प्रिंसिपल। अब हम निकालेंगे e.m.f of a cell. ये है डेनियल सेल, इसका e.m.f निकालेंगे हम। ये भी नया इंस्ट्रूमेंट है, ये गैल्वेनोमीटर है जो ना केवल करंट बताता है बल्कि करंट की डायरेक्शन भी बताता है। नए कनेक्शन करने होंगे। पहले potentiometer से डेनियल सेल के पॉजिटिव टर्मिनल से तक कनेक्ट करेंगे ऐसे, और नेगेटिव टर्मिनल से गैल्वेनोमीटर को कनेक्ट करेंगे और अब करेंगे स्विच ऑन। जोकी को उठाकर वो पॉइंट ढूंढेंगे जहां पर गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखाएगा। यहां पर गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखाता है, इसे जीरो एंड से नापते हैं। मान लो बैलेंसिंग लेंथ आई एल, क्योंकि पोटेंशियल ग्रेडियंट के है जो है वोल्टेज पर यूनिट लेंथ, इसलिए एल लेंथ की वोल्टेज होगी ई। यही है हमारे डेनियल सेल की वोल्टेज। ये बिल्कुल एक्यूरेट वैल्यू होगी क्योंकि बैलेंसिंग सिचुएशन में सेल में से कोई करंट फ्लो नहीं करता। आप लोगों को समझ में आ रहा है ना? देखो e.m.f और टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में थोड़ा सा डिफरेंस जो होता है वो यहाँ पर समझना बहुत ज़रूरी है। अब करेंगे दो सेल्स की e.m.f को कंपेयर। नया साथी है लीक्लांचे सेल और डेनियल सेल और लीक्लांचे सेल की e.m.f को अब हम कंपेयर करेंगे। यह है डबल की, इसको जब हम यूज़ करेंगे तो आपको इसकी ज़रूरत समझ में आ जाएगी। अब करते हैं कनेक्शंस। सबसे पहले potentiometer से डेनियल सेल के पॉजिटिव टर्मिनल को कनेक्ट करते हैं और नेगेटिव टर्मिनल से डबल की के एक एंड को कनेक्ट करेंगे। potentiometer के उसी एंड से लीक्लांचे सेल के पॉजिटिव को कनेक्ट करेंगे और नेगेटिव डबल की के दूसरे एंड को कनेक्ट करेंगे। डबल की का मिडिल स्क्रू गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट करेंगे। अब करते हैं डबल की की पहली की को प्लग इन। इससे डेनियल सेल सर्किट में आ गया है, लेकिन अभी लीक्लांचे सेल सर्किट से बाहर है। अब पता लगाएंगे बैलेंसिंग लेंथ का, जहां पर गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखाएगा। धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। यहां पर गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखा रहा है, तो यही है बैलेंसिंग पॉइंट। इसको जीरो एंड से नापते हैं। मान लो लेंथ आई एल वन, तो पोटेंशियल ग्रेडियंट को यूज करके e.m.f आया ये। अब लेंगे लीक्लांचे सेल को सर्किट में, तो दूसरी की को स्विच ऑन करेंगे। अब हमारा लीक्लांचे सेल सर्किट में आ गया है और बैलेंसिंग लेंथ निकालेंगे उसी तरीके से जैसे हमने पहले किया था। मान लो ये बैलेंसिंग लेंथ आई एल टू, तो पोटेंशियल ग्रेडियंट का यूज़ करके हम लोग e.m.f लिखेंगे, ये वाली वैल्यू, ये हमारे लीक्लांचे सेल का e.m.f है। अब दोनों के e.m.f का रेशो लेंगे तो दोनों की e.m.f का रेशो दोनों की लेंथ के रेशो के ही इक्वल आया है। तो इस तरीके से हमने दोनों के e.m.f को कंपेयर किया। अब निकालेंगे internal resistance of a cell. यहाँ पर डेनियल सेल दिया हुआ है, डेनियल सेल के इंटरनल रेजिस्टेंस को निकालेंगे। ये हमारे दो नए साथी हैं, एक है की और एक है छोटा सा रेजिस्टेंस बॉक्स जिसकी वैल्यू हम लेंगे कैपिटल आर। इनको सेल के पैरेलल में जोड़ेंगे ऐसे। मेन की को प्लग इन करेंगे और बैलेंसिंग लेंथ निकालेंगे। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि गैल्वेनोमीटर में से बैलेंसिंग सिचुएशन में कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, तो ये हमारी बैलेंसिंग लेंथ आई।
ज़ीरो एंड से नापते हुए बैलेंसिंग लेंथ मान लेते हैं एल वन आई तो पोटेंशियल ग्रेडियंट का यूज़ करके जो डेनियल सेल का e.m.f आएगा, वो होगा ये। अब हम दूसरी की को भी स्विच ऑन करके बैलेंसिंग लेंथ निकालेंगे। ये आई बैलेंसिंग लेंथ, इसको भी ज़ीरो एंड से नापेंगे। मान लो इसकी वैल्यू है L2। अब बैलेंसिंग सिचुएशन में हमारे डेनियल सेल में से लगातार करंट फ्लो कर रहा होगा तो यहाँ पर जो बैलेंसिंग लेंथ आएगी वो हमें टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस देगी और पोटेंशियल ग्रेडियंट यूज़ करके जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस आएगी वो होगी V, वो होगी V is equal to K L two. तो इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला यूज़ करेंगे R is equal to E by V minus one into capital R. Capital R जैसे मैंने बताया था ये हमारे छोटे रेजिस्टेंस बॉक्स का रेजिस्टेंस है जिसको हम लोगों ने डेनियल सेल के साथ यूज़ किया हुआ है। तो ई बाई we का रेशियो जो L one by L two आ चुका है तो उसको यूज़ करके हमें ये मिला इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला। ये है इंटरनल रेजिस्टेंस हमारे डेनियल सेल का। तो इस तरीके से हमने सारी applications देखी। Thanks for watching.